नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, सतत शिक्षा विद्यालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम, पोषण एवं बाल देखभाल में certificate CNCC CNCC one समुदाय और पोषण, ब्लॉक सेवन भाग के अध्ययन कार्यालय के लिए पैक्ड लंच, इकाई, उनतीस भोजन परिवेशन संस्था की योजना। उनतीस दशमलव एक प्रस्तावना। पिछली इकाइयों में आपका परिचय रेस्टोरेंट, कैफेटेरिया व कैंटीन जैसे पारिभाषिक शब्दों से हा। यह ऐसी संस्थाएँ हैं जो कि खाद्य पदार्थ बनाकर मुनाफे पर बेचती हैं। लक्ष्मी की कहानी पढ़कर आपको यह ज्ञात हुआ कि किस तरह उसने एक संस्था को चलाया जो कि दफ्तर में कार्य करने वाले व्यक्तियों को दोपहर का पैक्ड लंच उपलब्ध कराती थी। उसकी संस्था बहुत से अन्य भोजन परिवेशन संस्थाओं, जो कि उसके आसपास भी खुली होगी, में से एक थी। होटलों व रेस्टोरेंट जैसे बड़े बड़े भोजन परिवेशन संस्था में कार्य प्रवृत्ति काफी कठिन है। इनके संचालन में तकनीकी कौशल, अनुभव तथा प्रबंध की अक्षमता की आवश्यकता होती है। यहाँ पर संचालन का प्रत्येक चरण किसी ऐसे विशेषज्ञ द्वारा कार्यान्वित किया जाता है, जो अपेक्षित प्रशिक्षण प्राप्त होता है या फिर उस कार्य को करने में माहिर होता है। यह तो ढाबे तथा कैंटीन जैसी छोटी भोजन परिवेशन संस्थाएँ ही हैं जो कि अधिक जानकारी तथा निपुणता के अभाव में भी लोगों को स्वरोजगार प्रदान करती हैं। लक्ष्मी का उद्यम भी इसी प्रकार की संस्था थी। उसके पास कुछ तो अपनी निपुणता थी और कुछ अपना रुझान तथा दृढ़ता थी जिसके कारण वह अपनी संस्था को सफलता से चला पाई। लक्ष्मी के उदाहरण में तो भोजन परिवेशन संस्था अपने घर में ही खोली गई थी तथा वहीं खाना बनाकर कुछ ही दूर स्थित दफ्तरों में ग्राहकों को परोसा जाता था। यहाँ पर आपने देखा कि खाना बनता एक जगह था तथा परोसा किसी अन्य स्थान पर जाता है। सभी भोजन परिवेशन संस्था इस तरह से संचालित नहीं होती हैं। अक्सर खाना उसी जगह पर परोमा जाता है जहाँ पर वह पकाया जाता है। छोटी संस्थाओं में तो अक्सर उत्पादन के क्षेत्र के ही एक कोने में परोसने की जगह या फिर व्यंजनों के वितरण के लिए काउंटर होता है। भाग ख में अब हम एक अन्य उदाहरण लेंगे। यह राम नामक एक छोटे लड़के की कहानी है जिसने एक स्कूल के परिसर में एक कैंटीन स्थापित की थी। उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप स्कूल की कैंटीन तथा इसी तरह की अन्य संस्था चला पाने के लिए आवश्यक सुविधाओं तथा दस्तावेजों की पहचान कर सकेंगे। एक भोजन परिवेशन संस्था के लिए पाँच दिन साप्ताहिक व्यंजन सूची का नियोजन तथा उन पर होने वाले व्यय का अनुमान लगा स्कूल के कैंटीन के समान व भोजन परिवेशन संस्था चला पाने में होने वाले व्यय का अनुमान लगा सकेंगे। उनतीस दशमलव दो रामू की किस्मत जागी।
रामू एक छोटा लड़का था जिसने दसवीं कक्षा तक की पढ़ाई कर ली थी। उसको अब यह निर्णय लेना था कि वह आगे और पढ़ाई करे या फिर अपनी और अपने बड़े माता पिता की आजीविका के लिए नौकरी करे। उसे पता था कि उसके माता पिता आगे की पढ़ाई का खर्चा नहीं वहन कर पाएँगे, इसलिए उसके पास नौकरी ढूँढने के अलावा और कोई विकल्प नहीं था। उसे अपने चाचा से काफ़ी उम्मीद थी, जो कि शहर में काम करते थे। उसके चाचा जब छुट्टी पर गाँव आए तो उसने उनसे नौकरी करने के लिए शहर जाने की अपनी इच्छा ज़ाहिर की। उसके चाचा उसको अपने साथ शहर ले गए, जिस हॉस्टल में वह प्रधान रसोई के रूप में काम करते थे, वहीं पर उन्होंने रामू को काम पर लगवा दिया। यह रामू के लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध हुआ। राम को सीखने की लालसा थी ही तथा काम करने की तत्परता के कारण जल्द ही हॉस्टल में विभिन्न प्रकार के व्यंजन बनाने की कला सीख ली। अपने प्रीतिकर व्यवहार के कारण वह हॉस्टल में रहने वालों में बहुत ही लोकप्रिय हो गया। थोड़े ही समय में वह अपने काम में इतना निपुण हो गया कि जब कभी भी उसके चाचा छठी पर जाते या फिर उनकी तबीयत ठीक न रहती, तब रसोई व भोजन कक्ष का सारा दायित्व उस पर ही आ पड़ता। तीन साल के छोटे से अरसे में ही राम को भरोसा हो गया कि उसमें खुद की भोजन परिवेशन संस्था की व्यवस्था कर पाने की क्षमता व निपुणता है। वह ऐसे ही किसी अवसर की तलाश में रहने लगा। एक दिन उसने अपने चाचा के दोस्त से सुना कि पास के ही एक स्कूल में कैंटीन, जलपान गृह चला पाने वाले किसी व्यक्ति की तलाश है। यहाँ आपने देखा होगा कि इस व्यवसाय से राम का परिचय उसके चाचा ने कराया था। उसके बाद से ही राम इस बात के लिए सतर्क रहने लगा कि वह अपने इस अनुभव को कहाँ पर प्रयोग में ला सकता है। जानकारी तो अक्सर लोगों द्वारा ही मिल जाती है या फिर कभी कभी अखबारों में भी छपी होती है। आइए अब आगे देखें कि रामू ने फिर क्या किया। उनतीस दशमलव तीन ग्राहकों का सर्वेक्षण करना तथा प्रारंभिक निर्णय लेना। राम ग्राहकों के सर्वेक्षण की अहमियत को जान चुका था तथा उसने वह आरंभ भी कर दिया। यह बात लक्ष्मी व राम दोनों के ही उदाहरण में प्रत्यक्ष है। ग्राहकों के सर्वेक्षण द्वारा ही सही प्रकार के ग्राहकों का पता लगाया जा सकता है जिनकी कोई विशेष मांग हो। जिस हॉस्टल में रामू काम कर रहा था वहाँ के वार्डन से एक सिफारशी पत्र लेकर वह स्कूल के अधिकारियों को मिलने के लिए गया। अधिकारियों ने उसको कैंटीन चलाने के लिए प्रतिबंधों के बारे में बतलाया। स्कूल को तो केवल परिसर तथा आवश्यक मेज, कुर्सी इत्यादि का ही प्रबंध करना था। वह कैंटीन में यदि बिजली के उपकरणों का प्रयोग करता है तो बिजली का खर्चा उसको अलग से देना होगा। साथ ही कैंटीन चलाने के लिए व्यक्ति का चयन इस बात पर निर्भर करता था कि उसका प्रत्यायक क्रेडेंशियल्स कैसा है तथा वह किस दाम पर व्यंजनों को बेचना चाहता है। राम को ऐसे व्यंजनों की एक सूची दी गई जो कि कैंटीनों में आमतौर पर परोसे जाते हैं।
साथ ही उनकी मात्रा व वज़न के बारे में बताया गया था। उसे एक निर्धारित तिथि से पहले अपने भाव बताने के लिए कहा गया। रामू ने कैंटीन चलाने का निश्चय कर ही लिया। बोध प्रश्न एक। एक, सुशीला को पता चला कि जिस नर्सरी स्कूल में उसकी बेटी जाती है वहाँ पर किसी ऐसे व्यक्ति की आवश्यकता थी जो कि शाला पूर्व बच्चों के लिए अल्पाहार उपलब्ध करा सकें। सुशीला तो पहले से ही एक अंशकालिक नौकरी पार्ट टाइम जॉब की तलाश में जुटी हुई थी। उन मुख्य बातों की पहचान करें जिनको उसे नर्सरी स्कूल के परिसर में एक छोटी सी संस्था स्थापित करने से पहले ध्यान में रखनी चाहिए। उनतीस दशमलव चार, दर सूची बनाना। राम के सामने सबसे पहला काम था कि वह एक दर सूची बनाए। कैंटीन में बेचने के लिए व्यंजनों के भाव से निर्धारित करने थे। यह दर सूची क्या होती है? दर सूची भावों की वह सूची है जिस पर एक व्यक्ति कोई विशिष्ट पदार्थ बेचने के लिए तैयार होता है या फिर कोई विशिष्ट सेवा प्रदान करता है। दर सूची का अनुमान लगाने में राम यह जान चुका था कि भाव इतना भी कम नहीं होना चाहिए कि उसे कोई मुनाफा ही न हो तथा इतना भी अधिक नहीं होना चाहिए कि उसके अन्य सभी प्रतियोगियों से अधिक हो। अन्य शब्दों में, भाव प्रतियोगी भी होना चाहिए, साथ ही उसमें मुनाफे की पर्याप्त गुंजाइश भी होनी चाहिए थी। किसी भी पदार्थ का विक्रय मूल्य निर्धारित करने से पहले उस पदार्थ को बनाने में होने वाले व्यय का हिसाब लगाया जाना चाहिए। यह करने के लिए सबसे पहला काम था, पदार्थ बनाने के लिए कच्चे पदार्थों पर होने वाले व्यय का अनुमान लगाना। अन्य शब्दों में, इससे हमारा तात्पर्य खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय तथा कार्यकर्ताओं को दिए जाने वाले वेतन का अनुमान लगाने से था। इनके अलावा, दो और मुख्य व्यय जिनका अनुमान लगाया जाना था, वह थे ईंधन, परिवहन तथा सॉस व चटनी जैसे खाद्य पदार्थों पर होने वाला व्यय। स्कूल अधिकारियों को अनुज्ञापत्र शुल्क दे पाने व कैंटीन चला पाने के लिए लिए जाने वाले ऋण को चुका पाने के लिए दी जाने वाली किश्तों की भी पूर्व योजना उसे करनी थी। अब तक आप जान गए होंगे कि राम ने इस उद्यम के संचालन का कार्यभार अपनी आजीविका कमाने के लिए किया था। यह आमदनी उसे व्यय की सभी जरूरतें पूरी करके तथा लिए गए ऋण को किश्तों में चुका पाने के बाद होनी थी। इसलिए उसके मुनाफे की दर इस तरह से निर्धारित की जानी थी कि इन सब बातों को ध्यान में रखा जाए तथा फिर भी वह यथोचित हो कि उसका विक्रय मूल्य अन्य सभी प्रतियोगियों से कम हो। इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए रामू ने निश्चय किया कि वह विक्रय मूल्य को खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय से दुगुना रखेगा। यह मानते हुए कि विक्रय मूल्य एक सौ प्रतिशत है, उसने खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय को 50 प्रतिशत रखा, कार्यकर्ताओं के वेतन को 20 प्रतिशत, ऊपरी खर्च को सात दशमलव पाँच प्रतिशत, उपकरणों के रख रखाव व टूटे फूटे बर्तनों को बदलने के लिए सात दशमलव पाँच प्रतिशत तथा मुनाफे को पंद्रह प्रतिशत निर्धारित किया।
मुनाफे के लिए निर्धारित पंद्रह प्रतिशत में से ही उसे ऋण की किश्त चुकता करनी थी तथा खुद पर होने वाला व्यय निकालना था। इस तरह से व्यंजनों के विक्रय मूल्य का बजट निम्नलिखित है। खाद्य पदार्थों पर व्यय 50 प्रतिशत, कार्यकर्ताओं पर व्यय 20 प्रतिशत, ऊपरी खर्च ओवरहेड एक्सपेंसेस सात दशमलव पाँच प्रतिशत, रख रखाव पर व्यय सात दशमलव पाँच प्रतिशत, मुनाफा माइनस पंद्रह प्रतिशत, कुल एक सौ। हर व्यंजन का विक्रय मूल्य इसी प्रकार से निर्धारित कर लेने के बाद रामू ने कुछ ढाबों के मालिकों तथा कैंटीन चलाने वाले कॉन्ट्रैक्टरों से भी परामर्श किया। उन्होंने बताया कि वह विक्रय मूल्य को खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय से दुगुना ही रखते हैं ताकि उसमें से सभी व्यय निकल सकें और साथ ही पर्याप्त मुनाफा भी मिल सके। विक्रय मूल्य को खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय से दुगुना रखने के नियम का प्रयोग करते हुए उसने 70 ग्राम के समोसे पर होने वाले व्यय का अनुमान लगाया। ऐसा करने के लिए उसने सबसे पहले सामग्री की सूची बनाई जो कि समोसे बनाने के लिए आवश्यक थी। फिर जिस दर पर वह सामग्री दुकान में उपलब्ध थी उसके हिसाब से उन पर होने वाले व्यय का अनुमान लगाया। इस सब सामग्री पर होने वाले व्यय को जमा करने पर एक समोसे पर होने वाले व्यय का पता लग गया। इस व्यय को दुगुना करके उसने एक समोसे का विक्रय मूल्य निर्धारित कर दिया। उदाहरण के तौर पर यदि 75 ग्राम के एक समोसे पर 50 पैसे का व्यय हुआ तो उसका विक्रय मूल्य एक रुपया होगा। बोध प्रश्न दो। श्रवण एक स्कूल के कैंटीन का संचालन करता है। किसी अखबार में वह एक इश्तहार देखता है जिनसे एक बड़े संस्थान में कैंटीन को चलाने के लिए एक कंट्रैक्टर की सेवा मांगी गई। वह और विस्तृत जानकारी के लिए उस संस्थान में जाता है। उसे अधिकारियों से क्या प्रश्न पूछने चाहिए जिससे कि उसे दर सूची निर्धारित करने में सहायता मिले? राम ने फिर हर व्यंजन पर होने वाले व्यय का अनुमान लगाकर उस पर विक्रय मूल्य निर्धारित करने का सत्र लगाकर उसे सीलबंद करके स्कूल के अधिकारियों के सामने प्रस्तुत कर दिया। उसके अलावा चार और व्यक्तियों ने दर सूचियाँ भेजी। एक निर्धारित दिन व समय यह दर सूची खोली गई तथा पता चला कि रामू ने लगभग हर व्यंजन के लिए सबसे कम भाव भरे थे। इससे यह हुआ कि यह कॉन्ट्रैक्ट राम को मिल गया। इससे पहले कि रामू उसका संचालन शुरू करता, उसे स्कूल के अधिकारियों के साथ एक इकरारनामे पर हस्ताक्षर करने थे। आइए देखें कि यह कैसे किया गया। आप सुन रहे ऑडियो लर्न IGNOU को। उनतीस दशमलव पाँच इकरारनामे पर हस्ताक्षर करना।
रामू के प्रत्यायक व अनुभव संतोषजनक थे, इसलिए उसे एक साल के लिए कैंटीन के संचालन का कार्यभार सौंपा गया। संतोषजनक निष्पादन पर करार की गई शर्तों की अवधि को बढ़ाने की व्यवस्था भी थी। उसे जमानत के तौर पर एक हज़ार रू भी जमा कराने को कहा गया ताकि वह समझौते की शर्तों के अनुरूप अपनी वचनबद्धता को निभाए। उसे एक लिखित इकरारनामा कॉन्ट्रैक्ट भी दिया गया। उस इकरारनामे की एक प्रतिलिपि यहाँ पर दी गई है। इकरारनामा। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। दो, कंट्रैक्टर को इकरारनामे पर हस्ताक्षर करने के दस दिनों के अंदर ही एक हज़ार रुपये जमानत के तौर पर जमा कराने हैं। तीन, कंट्रैक्टर को हर महीने की पाँच तारीख से पहले दो सौ रुपये लाइसेंस शुल्क, लाइसेंस फ़ी भी जमा कराना होगा। चार, बत्ती और पंखे चलाने के लिए तो बिजली का मूल्य नहीं चुकाना पड़ेगा, परंतु कैंटीन में यदि कंट्रैक्टर कोई बिजली के उपकरण चलाता है तो उसे स्कूल द्वारा निर्धारित मूल्य देना पड़ेगा। पाँच, स्कूल एक फ्रिंज प्रदान करेगा जिसके लिए कंट्रैक्टर को प्रतिमास एक सौ रुपये किराया देना होगा। छह, कंट्रैक्टर को कैंटीन चलाने के लिए संबद्ध नगर पालिका या सरकारी नियम, उपनियम, विनियम या फिर अन्य कानूनी शर्तों का पालन करना होगा। स्कूल के हर कार्य दिवस में यह जलपान गृह सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक काम करेगा। आठ, कंट्रैक्टर को यह सुनिश्चित करना है कि खाद्य पदार्थ स्वास्थ्यकर ढंग से बनाए व परोसे जाएँगे। स्कूल द्वारा नियुक्त समिति को यह अधिकार है कि वह जब भी चाहे खाद्य पदार्थों के पकने या परोसने के समय उनका निरीक्षण कर सकते हैं। नौ, कंट्रैक्टर स्कूल द्वारा निर्धारित दरों पर ही खाद्य पदार्थ बेचेगा। व्यंजनों की दरों में कोई भी बदलाव स्कूल के अधिकारियों की पूर्व स्वीकृति के बिना नहीं किया जा सकता है। स्वीकृत, अप्रूव्ड दरों को कैंटीन में स्पष्ट रूप से प्रदर्शित किया जाएगा। दस, कैंटीन में किसी प्रकार की चोरी, क्षति या उठाईगिरी, पिलरेज के लिए स्कूल जिम्मेवार नहीं होगा। ग्यारह, कैंटीन में रखे मेज, कर्मी व अन्य साजो सामान के लिए कंट्रैक्टर ही उत्तरदायी होगा तथा किसी भी प्रकार की क्षति या टफट का मूल्य उसे ही चुकाना होगा। बारह, अवकाश के दिनों में भी स्कूल के किसी भी कार्यक्रम या सभाओं के लिए खान पान का प्रबंध कंट्रैक्टर ही करेगा। तेरह, कैंटीन संचालन प्रबंध समिति की स्वीकृति के बाद ही कंट्रैक्टर व्यंजन सूची, मेन्यू में व्यंजनों की संख्या बढ़ा सकता है। चौदह, कंट्रैक्टर सभी के साथ मैत्रीपूर्ण व्यवहार करेगा। उसके द्वारा काम पर लगाए गए कार्यकर्ताओं के अच्छे व्यवहार के लिए भी वही जिम्मेवार होगा। पंद्रह, कैंटीन केवल स्कूल के विद्यार्थियों, कर्मचारियों व स्कूल में आए अतिथियों के लिए ही खान पान का प्रबंध कराएगी, बाहर वालों के लिए नहीं। सोलह, कंट्रैक्टर को कार्यकर्ताओं को आवश्यकतानुसार काम पर लगाना होगा।
सत्रह, कंट्रैक्टर या उसके द्वारा काम पर लगाए गए कार्यकर्ताओं को कैंटीन के परिसर में रहने की आज्ञा नहीं दी जाएगी। एक, जमानत राशि, सिक्योरिटी डिपॉजिट। दो, कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाला व्यय। तीन, उपकरणों पर होने वाला व्यय। चार, अतिरिक्त व्यय तथा पाँच, कार्यकर्ताओं को वेतन देने में होने वाला व्यय। कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय का अनुमान लगा पाने से पहले उसे यह जानना आवश्यक था कि एक दिन में लगभग कितने विद्यार्थी व कर्मचारी कैंटीन का लाभ उठाएँगे। यह जानकारी उसे स्कूल के अधिकारियों से प्राप्त हुई। उन्होंने अनुमान लगाया कि प्रतिदिन लगभग 30-35 प्रतिशत विद्यार्थी तथा 50-60 प्रतिशत स्टाफ कैंटीन का प्रयोग करेंगे। इस तरह से 320 विद्यार्थियों तथा 40 स्टाफ का प्रतिदिन कैंटीन का प्रयोग करने का अनुमान लगाया गया। राम की 360 ग्राहकों की संख्या तो केवल एक अनुमान ही था। सही संख्या तो उसे कैंटीन कुछ दिन चलाने के बाद ही पता चल पाएगी, जब ग्राहकों के झुकाव का स्पष्ट रूप से पता चल जाएगा। ग्राहकों की संख्या तो परोसे गए व्यंजनों में विविधता तथा उनकी कोटि पर भी निर्भर करेगी। ग्राहकों की अनुमानित संख्या तथा वह संख्या जो कि असल में कैंटीन में आती है, में भिन्नता होना तो काफी आम बात है तथा इस बात का पता तभी चल पाता है जब कैंटीन कुछ समय तक चल चुकी होती है। राम ने इसी बात की जांच करने की सोची जिसके आधार पर स्कूल के अधिकारियों ने कैंटीन के ग्राहकों की संख्या का अनुमान लगाया था। उसे पता चला कि स्कूल के अधिकारियों का आधार यह था कि छोटी अधिकांश विद्यार्थी तो घर से ही दोपहर का भोजन साथ लेकर आएंगे। वह तो माध्यमिक व बड़ी कक्षाओं के विद्यार्थी ही होंगे जो कि या तो पूरा आहार खाने के लिए या फिर घर से लाए आहार के अतिरिक्त कुछ भोजन लेने के लिए कैंटीन में आएंगे। रामू को अगला निर्णय जो लेना था वह था व्यंजन सूची में लाई जाने वाली विविधता के बारे में। विद्यार्थियों की आवश्यकताओं को मद्देनजर रखते हुए उसने प्रतिदिन एक थाली आहार तथा लगभग तीन प्रकार के अल्पाहार उपलब्ध कराने का निश्चय किया। अठारह एक साल के इकरारनामे की मियाद खत्म हो जाने के बाद स्कूल यदि कंट्रैक्टर से संतुष्ट है तो वह और एक साल के लिए ठेके को बढ़ा देगा। इस दौरान यदि पदार्थों की कीमत में बढ़ोतरी हो गई है तो स्कूल द्वारा नियुक्त समिति इस बारे में निर्णय लेगी। उन्नीस इकरारनामे की किसी भी शर्त का यदि उल्लंघन किया गया तो कॉन्ट्रैक्ट वहीं समाप्त कर दिया जाएगा तथा जमानत भी जब्त हो जाएगी। बीस स्कूल के पास यह अधिकार है कि वह बिना कोई भी कारण बताए दो महीने का नोटिस देकर इकरारनामे को समाप्त कर दे।
स्कूल द्वारा हस्ताक्षरित। कंट्रैक्टर द्वारा हस्ताक्षरित आय। इकरारनामे की भाषा यद्यपि विधि विषयक होती है तथापि समझने में यह कठिन नहीं होती। इस उदाहरण में स्कूल के अधिकारियों ने कंट्रैक्टर का चयन उन व्यक्तियों में से किया जिन्होंने दर सूची स्कूल में जमा की थी। कंट्रैक्टर का चयन करने के लिए कुछ स्कूल इससे अलग तरीका भी अपना सकते हैं। वह कैंटीन द्वारा मुहैया खाद्य पदार्थों की दर का निश्चय खुद करके कंट्रैक्टर से केवल यही बताने को कह सकते हैं कि वह स्कूल द्वारा उपलब्ध कराए गए स्थान परिसर के लिए कितना किराया देने को तैयार है। इस स्थिति में इकरारनामे की शर्तें पहले बताई गई शर्तों से कुछ भिन्न होंगी। यहाँ पर आपने देखा कि आप जब पूर्व स्थापित संस्थाओं के संपर्क में आते हैं तो आपको दर सूची जमा करानी पड़ सकती है। इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट पाने के लिए आपको सही दरों का अनुमान लगाना होता है जो कि अन्य की अपेक्षा में न्यूनतम हो, फिर भी पर्याप्त मुनाफा कमाने के लिए उपयुक्त हो। राम ने जब इकरारनामे की शर्तों को मानकर उस पर हस्ताक्षर कर दिए तब उसे इस कैंटीन की शुरुआत कर पाने के लिए आवश्यक कदम उठाने थे। इसके लिए उसे अपने साधनों का सही ढंग से नियोजन करना था। उनतीस दशमलव छह, व्यय का अनुमान लगाना। इस ओर उसने पहला कदम जो उठाया वह था अपनी कार्यविधि की योजना बनाने का। सबसे पहले उसने व्यय की मदों की सूची बनाई तथा फिर उनकी खरीदारी व प्रयोग का नियोजन किया। राम ने व्यय के निम्नलिखित मद जिनके लिए उसे आवश्यक धनराशि जुटानी थी, की सूची बनाई। इस निश्चय का मूलाधार यह था कि लगभग 100 से 150 ग्राहक तो थाली आहार लेंगे तथा अन्य केवल अल्पाहार ही। हम यहाँ थाली आहार शब्द एक फुल प्लेट चावल चपाती आदि व उसके साथ परोसी जाने वाली एक सब्जी दाल के लिए प्रयुक्त कर रहे हैं। अल्पाहारों को व्यंजन सूची में सम्मिलित करने के लिए उसने उनकी लोकप्रियता को ध्यान में रखा। व्यंजन सूची का नियोजन करते समय रामू ने जिन बातों को ध्यान में रखा वह है कि एक, वह व्यंजन लोकप्रिय तथा विद्यार्थी वर्ग द्वारा स्वीकार्य होना चाहिए। दो, वह व्यंजन आसानी से बनने वाला होना चाहिए तथा बिना खराब हुए कुछ समय तक रखे जाने योग्य होनी चाहिए। तीन, व्यंजन बनाने में बचे हुए खाद्य पदार्थ अगले दिन की व्यंजन सूची में प्रयोग में लाए जाने चाहिए। चार, व्यंजनों को बनाने में प्रयुक्त कच्चे खाद्य पदार्थ आसानी से उपलब्ध होने चाहिए तथा उनके भंडारण की व्यवस्था करने में कठिनाई नहीं होनी चाहिए। पाँच, व्यंजन ऐसे होने चाहिए जिन्हें अलग अलग या फिर एक दो के साथ मिलाकर बेचा जा सके। छह, छुरी कांटे व चीनी मिट्टी के बर्तनों की कम से कम आवश्यकता पड़नी चाहिए तथा सात, व्यंजनों का मूल्य विद्यार्थियों की खरीदने की क्षमता को ध्यान में रखकर ही निश्चित करना चाहिए।
29.6.1 व्यंजन सूची का नियोजन तथा उस पर होने वाले व्यय का पूर्वानुमान डिसाइडिंग एंड प्रीकॉस्टिंग द मेन्यू पूर्व सूचित नियमों पर आधारित, रामू ने पाँच दिन के लिए एक साप्ताहिक व्यंजन सूची का नियोजन किया जिसमें एक थाली आहार तथा तीन अल्पाहार सम्मिलित थे। उसने ठंडे पेय पदार्थ तथा चाय व कॉफ़ी जैसे गर्म पेय पदार्थों को भी परोसने का निश्चय किया। साथ ही उसने कैंटीन में बिस्कुट, चिप्स व मिठाइयों को भी रखने के बारे में सोचा। रामू द्वारा तैयार किए गए पाँच दिनों की व्यंजन सूची निम्नलिखित सारणी में दी गई है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। इस व्यंजन सूची से यह देखा जा सकता है कि जब थाली आहार में कलचे छोले परोसे जाने थे तभी टिक्की के साथ भी छोले परोसे गए। इसी तरह जब डोसे के साथ सांबर परोसा जाना था तभी सांबर वड़ा भी उपलब्ध कराया जाना था। यह सम्मिश्रण इसलिए बनाए गए ताकि हर व्यंजन एक से अधिक माध्यम द्वारा बेचा जा सके। यहाँ इस बात पर भी ध्यान दें कि जिस दिन बड़े बनाए जाने थे उस दिन वह इतनी मात्रा में बनाए गए ताकि वह पहले दिन सादे बड़े के रूप में या फिर सांबर के साथ में परोसे जाएँ तथा दूसरे दिन वही दही वड़े के रूप में। इसी तरह जब चावल और दाल की लपसी बनाई जानी थी तो पहले दिन वह इडली बनाने के लिए प्रयोग में लाई जानी थी तथा दूसरे दिन डोसा या उत्तपम बनाने के लिए। थाली आहार परोसने के पीछे जो मूलाधार था वह था पौष्टिक रूप से संपूर्ण आहार उपलब्ध कराने का। आहार नियोजन के समय दोनों गेहूँ व चावल दोनों का विवेकपूर्ण चयन किया गया। थाली आहार को एक संपूर्ण आहार इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें अनाज, दाल, सब्ज़ी व दही सम्मिलित होते हैं। जैसा कि इन उदाहरणों में देखा जा सकता है, बंदी रायते के साथ सब्ज़ी, भरवा पराठे या फिर सलाद के साथ कलचे छोले या चावल, राजमा तथा सब्ज़ियाँ। इनको थाली आहार इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि यह एक बड़ी थाली में तरी वाले व्यंजन के लिए कटोरी के साथ परोसे जाते हैं। आपने देखा होगा कि थाली आहार में कुल व्यंजनों की संख्या तीन से अधिक नहीं होती है तथा तरी वाला तो केवल एक ही व्यंजन होता है। अल्पाहारों का नियोजन करते समय रामू ने यह बात ध्यान में रखी कि तले हुए पदार्थ काफ़ी समय तक बिना खराब हुए रह पाते हैं, परंतु तेल के अधिक दाम के कारण अत्यधिक तले हुए पदार्थ बनाने तो महँगे पड़ेंगे। इसलिए उसने एक तला हुआ अल्पाहार तथा एक ऐसा अल्पाहार जिसमें कम से कम तेल प्रयोग हो, बनाने की सोची। पकाने के भिन्न भिन्न तरीके अपनाने से उसे आहारों में विविधता लाने में मदद मिली। राम ने व्यंजनों में बेड का प्रयोग इसलिए करने की सोची क्योंकि वह आसानी से उपलब्ध होती है। उसने हफ़्ते के एक विशिष्ट दिन एक मीठा व्यंजन उपलब्ध कराने की भी सोची।
रामू यह जान चुका था कि अधिकतर अल्पाहारों को सॉस या चटनी के साथ ही परोसा जाना है, इसलिए उसने व्यंजन सूची में इनको भी सम्मिलित किया। व्यंजन सूची का नियोजन अति सावधानी से कर लेने के बाद राम ने अगला काम जो किया वह था इस व्यंजन सूची पर होने वाले व्यय का हिसाब लगाने का, मेन्यू पर व्यय का पूर्वानुमान और प्रीकॉस्टिंग ऑफ़ मेन्यू डंडा इसके बारे में आपने पिछली इकाइयों में भी पढ़ा होगा। इनसे हमारा तात्पर्य व्यंजन सूची के व्यंजन पर होने वाले व्यय का हिसाब लगाने से है। यह करना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्योंकि इससे व्यंजन बनाने के लिए कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय का पता चल पाता है। विक्रय मूल्य भी इसी के आधार पर तय किया जाता है। व्यंजन सूची पर होने वाले व्यय का अनुमान लगाने के लिए राम ने प्रमाणिकीकृत विधि का ही प्रयोग किया। प्रमाणिकीकृत की धारणा तो पिछली इकाइयों में भी समझाई गई है। जैसा कि आप जानते ही हैं, व्यापारिक संगठनों में प्रमाणिकीकृत विधि का प्रयोग यह सुनिश्चित करने के लिए किया जाता है कि व्यंजन प्रत्येक बार वैसे ही उच्च कोटि के बने। ऐसे नुस्खों के प्रयोग से यह लाभ होता है कि यह खाद्य पदार्थ की प्राप्ति, परोसने की संख्या तथा परोसने की मात्रा का विशेष रूप से उल्लेख करते हैं। इस जानकारी के साथ साथ प्रयुक्त प्रत्येक सामग्री की मात्रा तथा उस पर होने वाले व्यय की मदद से खाद्य पदार्थ पर होने वाले कुल व्यय का हिसाब लगाना आसान हो जाता है। व्यंजन सूची के किसी व्यंजन की परोसने की एक संख्या, वन पोर्शन, के लिए आवश्यक सामग्री की सूची राम ने बना ली तथा उस समय उनके प्रचलित विक्रय मूल्य की मदद से उसने उन पर होने वाले व्यय का अनुमान लगा लिया। सामग्री पर होने वाले व्यय के जोड़ से हमें उस सामग्री को बनाने में कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय रॉ फ़ूड कॉस्ट का पता लग सकता है। डंडा इस अंक को उस विशिष्ट व्यंजन पर होने वाले खाद्य व्यय फ़ूड कॉस्ट के नाम से जाना जाता है। उन नुस्खों की जिनकी एक से अधिक परोसने की संख्या में प्राप्ति होती है yield more than one portion डंडा उनको बनाने में प्रयोग किए गए कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय को परोसने की संख्या से भाग करके एक परोसने की संख्या पर होने वाले व्यय का हिसाब लगाया जाता है। उदाहरण के तौर पर यदि सांबर की दस परोसने की संख्या पर तैंतीस दशमलव दो शून्य रुपये व्यय होता है, तब परोसने की एक संख्या पर व्यय होगा रुपये तीन दशमलव दो शून्य बटा दस हजार तीन सौ बत्तीस पैसे। व्यंजन सूची के प्रत्येक व्यंजन की कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय का इसी प्रकार से हिसाब लगाया गया। इस व्यय को विक्रय मूल्य का 50 प्रतिशत समझकर इस अंक को दुगना करके विक्रय मूल्य निकाल लिया गया। रामू ने यह सब इस बात को सुनिश्चित करने के लिए किया कि वह स्कूल अधिकारियों के समक्ष प्रस्तुत किए गए दर सूची के अनुसार व्यंजन बेच पाए तथा यह जानने के लिए भी कि यह परियोजना व्यवहार्य भी है कि नहीं।
राम ने अगला कदम जो उठाया वह था प्रतिदिन व्यंजन सूची के प्रत्येक व्यंजन की परोसने की संख्या निश्चित करने का। इस संख्या की जानकारी का होना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्योंकि यह उसे धनराशि की आवश्यकता, कच्चे खाद्य पदार्थ खरीदने की मात्रा के बारे में निर्णय तथा कार्यसारणी तैयार करने में मदद करती है। उसने यह माना कि 250 अनुमानित ग्राहकों में से 100 तो थाली आहार लेंगे तथा अन्य ग्राहक प्रत्येक अल्पाहार की 100 से 150 परोसने की इकाइयाँ लेंगे। प्रत्येक अल्पाहार की सही बिकने वाली संख्या तो कैंटीन का समय चला पाने के बाद ही संभव है। राम ने अनुमान लगाया कि जिस दिन समोसे, ढोकला व सैंडविच में से चयन करना होगा तब लगभग 150 समोसे, 75 ढोकले व 100 सैंडविच बेचे जा सकते हैं। यह सुनिश्चित करने के लिए कि प्रत्येक अल्पाहार पर्याप्त संख्या में विक्रय के लिए उपलब्ध हो, अल्पाहारों की अनुमानित संख्या के अतिरिक्त 10 व्यक्तियों के लिए ज़्यादा पकाया गया। इन सब कारकों को ध्यान में रखते हुए राम ने अनुमान लगाया कि प्रतिदिन उसे प्रत्येक व्यंजन की 100 प्लेट कटोरी आदि की आवश्यकता पड़ेगी। इसी के आधार पर उसने होने वाले व्यय का हिसाब लगाया। थाली आहार पर व्यय एक दशमलव सात पाँच से दो दशमलव शून्य शून्य रुपये तक होना था तथा अल्पाहारों पर पचास से पचहत्तर पैसे तक का। खाद्य पदार्थ पर होने वाले व्यय की ऊपरी सीमा लेकर उसने एक सौ थाली आहारों पर होने वाला व्यय दो सौ रुपये निकाला, दो दशमलव शून्य शून्य एक्स एक सौ तथा अल्पाहारों पर होने वाला व्यय दो सौ पच्चीस रुपये। Zero dot seventy five x three hundred डंडा इस तरह उसने कच्चे खाद्य पदार्थों पर प्रतिदिन होने वाले व्यय को लगभग चार सौ पच्चीस रुपये अनुमानित किया। राम ने फिर एक माह में कच्चे खाद्य पदार्थों पर होने वाले व्यय का हिसाब लगाया। यह ध्यान में रखते हुए कि स्कूल एक माह में औसतन 20 दिन ही खुला रहता है, उसने एक महीने के लिए खाद्य व्यय का हिसाब लगाया जो कि निकला आठ हजार पाँच सौ रुपये या फिर दो सौ दिनों के बाद अंदाजन पचासी दशमलव शून्य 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 रुपये। यहाँ पर व्यय का अनुमान खाद्य व्यय की ऊपरी सीमा को लेकर किया गया है ताकि व्यंजनों के लिए सामग्री खरीद पाने के लिए पर्याप्त धनराशि हर समय उपलब्ध रहे। खाद्य व्यय की सीमा निर्धारित कर लेने के बाद उसका अगला काम था विक्रय मूल्य तैयार करने का। गम शुरू से ही इस नीति पर चला था कि विक्रय मूल्य खाद्य व्यय से दुगुना रखा जाएगा। अब उसे यह सुनिश्चित करना था कि इस प्रणाली से तैयार किया गया विक्रय मूल्य तीन दशमलव पाँच शून्य रुपये हो जबकि खाद्य व्यय एक दशमलव तीन पाँच रुपये हो तथा अल्पाहारों पर खाद्य व्यय एक दशमलव सात पाँच रुपये हो तथा अल्पाहारों पर खाद्य व्यय फिफ्टी सेवेंटी फाइव पैसे के बीच रखकर उनका विक्रय मूल्य एक दशमलव शून्य शून्य में एक दशमलव पाँच शून्य रुपये हो। इस तरह से एक दिन की आय होगी एक तीन दशमलव पाँच शून्य रू के दर में बेची गई एक सौ थाली आहारों के तीन सौ पचास रू।
दो, एक दशमलव दो पाँच रू। की औमन दर में बेची गई तीन सौ अल्पाहारों के तीन सौ पचहत्तर रू। तीन, पचहत्तर पैसे की दर में बेची गई एक सौ पेय पदार्थों के पचहत्तर रू। इस तरह विक्रय में प्रतिदिन लगभग आठ सौ रुपयों की आय, तीन सौ पचास रू तथा स्कूल के 200 कार्यरत दिनों में 1.60.000 रू की आय 800 x 200 दिन। अनुमानित। बोध प्रश्न तीन। एक, राम को यदि 500 ग्राहकों के खान पान की व्यवस्था करनी होती तो खाद्य पदार्थ पर होने वाले व्यय का हिसाब लगाने के सूत्र में कैसा बदलाव आता? दो, स्कूल की कैंटीन को विभिन्न आयु वर्ग के व्यक्तियों के लिए खान पान का प्रबंध करना होता है। क, क्या आप इस बात से सहमत हैं? ख, अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए तथा इस बात से व्यंजन सूची परोसने की मात्रा पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में भी टिप्पणी करें। 29.6.2 कार्यकर्ताओं पर व्यय। अगला मुख्य विषय जिसकी योजना उसे बनानी थी, वह था काम पर लगाए गए कार्यकर्ताओं को तनख्वाह देने के लिए आवश्यक पैसों का विक्रय मूल्य का हिसाब लगाते समय राम ने निर्णय लिया था कि कार्यकर्ताओं पर व्यय खाद्य पदार्थों के विक्रय मूल्य का 20 प्रतिशत होगा। राम ने कार्यकर्ताओं पर होने वाले व्यय के लिए इतना अधिक प्रतिशत छुट्टियों व अवकाश के दिनों को मद्देनजर रखकर उद्दिष्ट किया था जब विक्रय बिल्कुल ही नहीं होना था। स्कूल तो एक साल में सामान्यतः 180-200 दिन ही खुलते हैं तथा इन दिनों के विक्रय की आय में से ही राम को कार्यकर्ताओं को साल के तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए तनख्वाह देनी थी। विक्रय से यदि प्रतिदिन 800 रू की अनुमानित आय हो तो इसका 20 प्रतिशत यानी 160 रू तनख्वाह देने के लिए उपलब्ध होगा। स्कूल के कार्य दिवसों यदि 200 हों तो उपलब्ध धनराशि होगी बत्तीस हजार रू। 160 रू एक्स टू हंड्रेड दिन डंडा उसको यह धनराशि साल के 12 महीनों में अपने कार्यकर्ताओं में बांटनी थी। तनख्वाह दे पाने के लिए उपलब्ध धनराशि तथा कार्यकर्ताओं के अनुभव तथा निपुणता को मद्देनजर रखते हुए उसने अपने प्रधान रसोइये को एक हजार रू प्रतिमाह, सहयोगी रसोइये को 750 रू प्रतिमाह तथा अन्य तीन कार्यकर्ताओं को 300 रू प्रतिमाह देने का निश्चय किया। इन सबको एक माह में तनख्वाह के रूप में देने वाली धनराशि हो जाएगी दो हजार छह सौ पचास रू या फिर एक साल में इकतीस हजार आठ सौ रू। बचे हुए दो सौ रू को कार्यकर्ताओं के बीमार पड़ जाने पर या फिर छुट्टी लेने पर अतिरिक्त कार्यकर्ताओं को काम पर लगाने के लिए जमा किया जाना था। 29.6.3 उपकरणों पर होने वाला व्यय व्यय का अगला मुख्य मद था कैंटीन की शुरुआत करने के लिए खरीदे जाने वाले उपकरणों पर।
सबसे पहले राम ने कैंटीन के लिए आवश्यक उपकरणों की सूची बनाई। ऐसा वह अपने हॉस्टल के अनुभव तथा अपने अनुभवी चाचा की सलाह की मदद से कर पाया। इसके लिए वह कुछ कैंटीनों को देखने के लिए भी गया। प्रत्येक उपकरण का मूल्य जानने के लिए उसने फिर दुकानों का सर्वेक्षण किया। रामू ने उपकरणों व उनकी अनुमानित मूल्यों की जो सूची बनाई, वह निम्नलिखित है। क श्रेणी, व्यंजन पकाने के लिए आवश्यक उपकरण। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। अतिरिक्त व्यय विक्रय मूल्य का सात दशमलव पाँच प्रतिशत अनुमानित था। इसमें ईंधन यानी गैस के लिए 480 रू तथा बर्फ के लिए 100 रू सम्मिलित थे। इकरारनामे में यह लिखा हुआ था कि बिजली के लिए कोई किराया नहीं लिया जाएगा, परंतु यदि गीले पदार्थों को पीसने वाले या फिर भोजन गर्म रखने वाले बिजली के उपकरण इस्तेमाल किए जाते हैं तो उसको उपभोग की गई बिजली के पैसे देने पड़ेंगे, जो कि लगभग बारह रू तक होंगे। इनके अतिरिक्त उसे स्कूल द्वारा उपलब्ध कराए गए फ्रिज के लिए भी एक सौ रू प्रतिमाह का किराया देना होगा। व्यय की इसी श्रेणी में से उसे दो सौ रू प्रतिमाह अनुज्ञापत्र शुल्क भी देने की व्यवस्था करनी होगी। इस तरह से ऊपरी खर्च व्यय की श्रेणी में से उसे प्रतिमाह एक हजार रू व्यय करने होंगे। हालांकि विक्रय का सात दशमलव पाँच प्रतिशत यानी कि एक हजार दो सौ रू उपलब्ध होंगे। इस तरह राम ने कैंटीन स्थापित करने के लिए व्यय की हर श्रेणी के अंतर्गत होने वाली आवश्यक धनराशि का हिसाब लगाया। कुल व्यय का सारांश इस प्रकार से है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। बोध प्रश्न चार। एक, आनंद और विशाल दो भाई हैं जो कि राजमार्ग पर एक छोटा सा ढाबा चलाते हैं। वह प्रतिदिन लगभग 5100 ट्रक के ड्राइवर, बस के ड्राइवर, परिचारक तथा लंबे सफर पर निकले यात्रियों को खाना परोसते हैं। क, आपके हिसाब में उन्हें कितने आदमी काम पर लगाने चाहिए और क्यों? ख, आनंद व विशाल ने एक सूची बनाने की सोची जिसमें वे यह लिखेंगे कि कौन सा व्यक्ति क्या काम करेगा। इस सारणी को भरने में क्या आप उनकी मदद कर सकते हैं? विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। उनतीस दशमलव सात, साधन जुटाना। आपने अभी अभी देखा कि राम ने व्यंजन सूची व काम पर लगाए जाने वाले कार्यकर्ताओं की संख्या के बारे में कैसे निर्णय लिया। इसी के आधार पर उसने कैंटीन चला पाने के लिए आवश्यक व्यय का हिसाब लगाया। रामू यह जान गया था कि कैंटीन की शुरुआत करने के लिए उसे उनतीस हजार एक सौ पचास यानी कि तीस हजार रू जुटाने हैं। यह मात्रा उसे काफी अधिक प्रतीत हुई, परंतु वह फिर भी निराश न हुआ। सबसे पहले वह अपने चाचा के पास गया तथा उनसे अपनी जरूरत के बारे में जिक्र किया। उसके चाचा ने उसके उत्साह को देखकर उसे अपने जमा खाते में से तीन हजार रू का ऋण देने का वायदा किया। इस रकम को खुद की दो हजार रू की जमा रकम में जोड़कर रामू के पास अब पाँच हजार रू हो गए। उसको अभी भी पच्चीस हजार रू की आवश्यकता थी। रामू जानता था कि स्थानीय साहूकारों से उधार लेना तो हानिकारक होगा क्योंकि उनके ब्याज की दर ही बहुत ऊंची होगी तथा ब्याज सहित ऋण चुका पाना उसके लिए कठिन होगा। उसके पास अब एक ही विकल्प रह गया था और वह था पास के ही राष्ट्रीयकृत बैंक छोटे कॉन्ट्रैक्टरों व ऐसे लोगों को जो कि अपना ही व्यवसाय शुरू करना चाहते हैं को ऋण उपलब्ध कराता है। वह जग्गू के बारे में भी जानता था जिसने बैंक से ऋण लेकर एक तिपहिया रिक्शा खरीदा था, परंतु जग्गू ने इस प्रयोजन के लिए अपना रिक्शा बैंक के पास बंधक रख दिया था। बैंक जाने पर राम को पता चला कि ऋण के तौर पर छोटी मोटी रकम तो व्यक्तिगत जमानत पर दे दी जाती है, परंतु जितना बड़ा ऋण रामू को चाहिए था उसके लिए तो जमीन या फिर किसी अन्य स्थायी संपत्ति इमूवेबल प्रॉपर्टी की जमानत की आवश्यकता होती है। इस प्रयोजन से रामू ने अपने पिता की स्वीकृति पर गांव की अपनी जमीन का कुछ हिस्सा बैंक के पास बंधक रख दिया। रामू ने फिर बैंक की इच्छा अनुसार अपने प्रयोजन का विवरण जमा करा दिया। इस विवरण में उसने अपने उद्देश्य, क्रियाविधि व आवश्यक धनराशि का विवरण दिया। आवश्यक व्यय का हिसाब उसने मूलधन की आवश्यकता के अनुसार लगाया तथा विक्रय से आय का अनुमान लगाया। उसने यह भी लिखा कि किस तरह से वह मासिक किश्तें देकर चार साल की अवधि में ही ऋण चुकता कर देगा। रामू ने अपने प्रयोजन के लिए उनतीस हजार एक सौ पचास रू या फिर तीस हजार रू का व्यय का अनुमान लगाया। इसमें पाँच हजार रू तो वह अपनी बचत तथा चाचा से लिए गए ऋण से पूरा कर सकता था, इसलिए बैंक से उसे पच्चीस दशमलव शून्य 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 रू लेने की आवश्यकता थी। रामू ने विक्रय मूल्य का पंद्रह प्रतिशत तो अपने मुनाफे के तौर पर अलग करके रख लिया था। एक महीने में छह हजार रुपये के अनुमानित विक्रय मूल्य से उसे हर माह दो हजार चार सौ रू मुनाफा मिलने की संभावना थी या फिर एक शिक्षा वर्ष एकेडमिक ईयर के दस माह में चौबीस हजार रू। राम को अपने खर्चे व माता पिता को भेजने के लिए प्रतिमाह एक हजार दो सौ रू की आवश्यकता थी। इस राशि को वह अपनी मासिक आमदनी के रूप में मानता था। इस तरह रामू की बारह माह की आमदनी हो जानी थी चौदह हजार चार सौ रुपये। इससे उसके पास एक साल में नौ हजार छह सौ रू बचते, जिसमें से उसे अपना ऋण चुकता करना था। यह ब्यौरा पढ़कर बैंक रामू की योजना की साध्यता व्यवहार्य साध्यता के बारे में निश्चित हो गया तथा उसको सामान्य शर्तों पर ऋण दे दिया गया। उनतीस दशमलव आठ रामू के अनुभव से सीखना। इस इकाई में आपने देखा कि रामू ने किस तरह से कैंटीन की स्थापना के लिए योजना बनाई। आगे की इकाइयों में आप देखेंगे कि राम ने उसे कैसे स्थापित किया तथा उसने मुनाफा पाते रहने के लिए क्या कदम उठाए। राम अपनी भोजन परिवेशन संस्था की योजना बनाने के लिए जिन चरणों से गुजरा वह निम्नलिखित हैं।
एक, सुअवसर की तलाश करना। कोई एक विशिष्ट कार्य, वेंचर करने का निश्चय करना। तीन, दर सूची जमा कराना। चार, इकरारनामे पर हस्ताक्षर करना। पाँच, ग्राहकों की संख्या का अनुमान लगाना। छह, व्यंजन सूची का नियोजन करना तथा उस पर होने वाले व्यय का पूर्वानुमान लगाना। कार्यकर्ताओं, उपकरणों व रख रखाव तथा ऊपरी खर्च का अनुमान लगाना तथा इस तरह से कुल व्यय का अनुमान लगा पाना। आठ, साधन जुटाना। यदि आप किसी स्कूल, कॉलेज या अन्य संस्था में कैंटीन चलाने के इच्छुक हैं तो आपको भी इसी तरह की क्रमबद्ध प्रणाली का प्रयोग करना चाहिए। अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें बदलाव लाना न भूलें। उनतीस दशमलव नौ, शब्दावली। मिश्रित धातु धातु के गुणों वाला एक पदार्थ जिसे दो या दो से अधिक तत्व, एलिमेंट्स के मिश्रण से बनाया गया हो जिसमें से एक तो अवश्य धातु ही हो। कंट्रैक्टर, एक ऐसा व्यक्ति जो कि किसी विशिष्ट दर पर किसी कार्य को करने के लिए इकरारनामे पर हस्ताक्षर करता है। प्रत्यायक, क्रेडेंशियल्स, दिए गए कार्य को कर पाने की क्षमता होने का प्रमाण। व्यय की श्रेणी, व्यक्तिगत एकक या फिर श्रेणियां जिन पर धन व्यय किया जाना हो। बंधक रखना, हाइपोथिकेट, ऋण के लिए जमानत के तौर पर रखना। परिसर, भवन या उसका एक हिस्सा या फिर वह भूमि जिस पर घर आदि बने हों। समापन, इकरारनामे पर हस्ताक्षर करने वाले किसी एक व्यक्ति के निर्णय पर ठेके को रद्द कर देना। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।